Hello students, good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करेंगे, ऑडियो वीडियो सब कुछ आपका ऑल ओके है? एक बार जरा बच्चा कंफर्म करेंगे कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है, जो भी बच्चे इस समय लाइव हैं। तो बच्चा आज आपका क्या चैप्टर कंप्लीट होना है? बॉटनी, ठीक है। बॉटनी से जो भी आपके देखो, हालांकि बॉटनी इतना बड़ा चैप्टर है कि उसको हम बहुत जल्दी तो खत्म नहीं कर सकते, लेकिन हाँ उसमें जो भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको बच्चा हम लोग कवर करेंगे। कौन सा पेड़ सबसे लंबा है, ठीक है, कौन सा पेड़ सबसे छोटा है, कौन सा पेड़ का जो फूल होता है वो सबसे बड़ा है, इस तरह के कुछ बहुत ही बेसिक से क्वेश्चन है जो बार बार रिपीटेडली आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो उन्हीं सबको बच्चा आज की क्लास में हम लोग आपका कवर करेंगे। एक बार जरा जोरदार तरीके से सारे बच्चे क्लास को लाइक एंड शेयर जरूर करेंगे, और जो भी बच्चे नए हैं डेली क्लासेस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। इस क्लास की पीडीएफ के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आरती चौधरी के नाम से लिंक है, वहां से बच्चा आप लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, और science by arti mam के नाम से कम्युनिटी है, वहां आपको बहुत सारी पीडीएफ मिल जाएंगी। इसके अलावा और भी बहुत सारी पड़ी हुई हैं। तो बताइए सबसे बड़ा आवर्त बीजी पौधा इनमें से कौन सा है? लार्जेस्ट जिम्नोस्पर्म प्लांट इज, सबसे बड़ा आवर्त बीजी पौधा इनमें से कौन सा है बताइए। सबसे बड़ा आवर्त, आवर्त बीजी नहीं भाई, इसको आप लोग जिम्नोस्पर्म में रखेंगे तो ये आपका अनावर्त बीजी हो जाएगा, ठीक है। हिंदी में थोड़ा सा इसको ठीक कर लेंगे आप लोग। ओके, सबसे बड़ा जिम्नोस्पर्म बच्चा आपका कौन सा है? रेडवुड है। कौन सा है बच्चा आपका? रेडवुड है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। निम्न में से कौन सा द्विबीजी पादप है? इनमें से कौन सा आपका एक डाइकोट प्लांट है? डाइकोट प्लांट क्या होते हैं? जिसका बीज जो होता है बच्चा वो दो पार्ट में डिवाइड हो सके, जिसका बीज कुछ इस तरह से दो पार्ट में डिवाइड हो सके, उसको हम किसमें, डाइकोट प्लांट में काउंट करते हैं। तो इनमें से कौन सा है आपका? मैंगो। आम की जो गुठली होती है, आम की गुठली को जब आप अंदर से तोड़कर बाहर निकालते हो तो उसकी जो गुठली होती है वो दो हिस्सों में टूट सकती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the male reproductive part of flower, पुष्प के अंदर इनमें से कौन सा एक नर जननांग भाग होता है? तो देखो बच्चा, पेटल्स आपका नॉर्मल एक पार्ट है फ्लावर का, लेकिन ओवरी ओव्यूल ये दोनों किसके हैं? फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, लेकिन पोलन ग्रेन परागकण जो है ये फ्लावर के अंदर मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Smell in fruits are due to, फलों में खुशबू का कारण क्या है? फलों में से हर एक फल में से एक अलग खुशबू आती है, फ्रेग्रेंस आती है, इनमें से क्या कारण है खुशबू आने का?
फलों में खुशबू आने का कारण क्या है बच्चा आपका? एस्टर। किसके कारण आती है आपके? एस्टर के कारण फलों में से खुशबू आती है। असत्य फल का उदाहरण, इनमें से कौन सा आपका असत्य फल का एक उदाहरण है बताइए। इनमें से कौन असत्य फल का एक उदाहरण है? तो इनमें से कौन सा बच्चा आपका असत्य फल का एक उदाहरण है? एप्पल। ठीक है बच्चा, एप्पल जो है आपका असत्य फल का एक उदाहरण है। अब असत्य फल होते क्या है? देखो प्लांट्स में जो आपका फल बनता है वो किससे बनता है? जब आपका मेल का रिप्रोडक्टिव पार्ट फीमेल के रिप्रोडक्टिव पार्ट से रिएक्शन करेगा तब आपका फल का निर्माण होता है। लेकिन फल दो तरह के होते हैं, एक सत्य एक असत्य। यदि पोलन ग्रेन, यदि पोलन ग्रेन आपके किससे बच्चा रिएक्शन करे? ओवरी से, ओवरी से रिएक्शन करे, यहां से जो आपका फल तैयार होगा इसको सत्य फल बोलते हैं। और असत्य फल होता है कि पोलन ग्रेन फीमेल की ओवरी के अलावा यदि किसी और पार्ट से रिएक्ट, रिएक्शन करते हैं, स्टिग्मा से, स्टाइल से, ठीक है, इनमें से किसी भी पार्ट से यदि रिएक्शन करते हैं और फल का निर्माण करते हैं तो ऐसे जो फल होते हैं ये आपके असत्य फल होते हैं। ऐसे जो फल होते हैं बच्चा ये आपके असत्य फल होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन से तीन आवश्यक तत्व बीज के अंकुरण के लिए जरूरी है? आपने देखा होगा जैसे अभी प्रेजेंट में यदि मैं आपसे बात करूं तो बहुत ज़्यादा जर्मिनेशन हो रहा होगा बीज के अंदर, तो जर्मिनेशन के लिए इनमें से क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं? तो जर्मिनेशन यदि पानी मिल जाए तो भी हो जाएगा, टेम्परेचर और ऑक्सीजन, ठीक है, इन तीनों का यदि कॉम्बिनेशन बीज को मिल जाए तो कोई भी बीज आपका जर्मिनेट होना शुरू कर देता है। अरे आप लोग अपने घर में वो खाते हो ना, रात को मूंग की दाल भिगो दी है ना, एक दो दिन बाद देखते हो उसमें से आपके बाहर की तरफ इस तरह से दो हिस्से निकलने शुरू हो जाते हैं। ओके, अब आप ये भी याद रखेंगे कि प्लांट का जो नीचे वाला हिस्सा होता है, जब कोई भी बीज आपका जर्मिनेट होता है तो इसको बोलते हैं रेडिकल, जिससे आपका रूट सिस्टम तैयार होता है, और इसको बोलते हैं प्लम्यूल, जिससे आपका शूट सिस्टम तैयार होता है। ठीक है जी, ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चा आपका। What part of the plant is known as lungs of plant? पादप के किस भाग को पादपों का फेफड़ा कहा जाता है? तो लंग्स ऑफ प्लांट हम इनमें से किसको बोलते हैं बच्चा? लीफ को बोलते हैं। किसको बोलते हैं बच्चा? लीफ को बोलते हैं, पत्तियों को बोलते हैं। Oxygen which is liberated during photosynthesis coming from, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में मुक्त हुआ ऑक्सीजन गैस हमें कहाँ से प्राप्त होता है?
पेड़ पौधे कहाँ से उसे एब्जॉर्ब करते हैं? तो आपको पता है प्लांट्स के अंदर एक टिश्यू पाया जाता है जिसका नाम है जाइलम। ये जाइलम प्लांट्स के अंदर वाटर ट्रांसपोर्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। इन टिश्यूज के जरिए जो पानी आपका ट्रांसफर किया जाता है पूरे पौधे में, वही पानी से ऑक्सीजन रिलीज होकर हम तक पहुंचती है या फिर फोटोसिंथेसिस में बाहर निकलती है। फोटोसिंथेसिस कब होता है बताइए? फोटोसिंथेसिस कब होता है? नहीं बेटा प्रतिभा, कल मैं फर्स्ट हाफ लीव पे थी तो इसलिए आपकी क्लास नहीं हुई थी। फोटोसिंथेसिस बच्चा आपका कब होता है? देखो, हालांकि फोटोसिंथेसिस दिन और रात दोनों में ही होता है, लेकिन आपका एग्जामिनर सिर्फ दिन में ही ठीक मानता है, तो आप लोग आंसर लगा के आओगे केवल दिन में, हालांकि होता दिन और रात में है। निम्न में से कौन सा एक जड़ों का कार्य नहीं है? इनमें से कौन सा एक जड़ों का कार्य नहीं है बताइए। क्या जड़ें प्लांट को सपोर्ट देती हैं? यस। क्या जड़ें न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करने में मदद करती हैं? यस। क्या जड़ें पानी को एब्जॉर्ब करने में मदद करती हैं? यस। लेकिन जड़ों का फोटोसिंथेसिस से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। वो बच्चा किससे? आपका लीव से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following has the maximum efficiency to convert solar energy into chemical energy? बताइए, which of the following has the maximum efficiency to convert solar energy into chemical energy? क्या बच्चा आपका क्लोरेला। ये क्या है बच्चा आपका क्लोरेला जो होता है ये आपकी फोटोसिंथेसिस को केमिकल एनर्जी में सबसे ज्यादा कन्वर्ट करता है और इसीलिए इसका इस्तेमाल हम बहुत जगह सैलेड के रूप में भी करते हैं, ठीक है। जब बहुत लंबे टाइम के लिए खाना अपने साथ लेके जाते हैं तो कुछ लोग इसको सैलेड के रूप में इस्तेमाल करते हैं क्योंकि केमिकल एनर्जी सबसे ज़्यादा देता है। ऐसे पौधे जिनमें एक ही बार फूल आते हैं, बहुत ईजी क्वेश्चन है। ऐसे पौधे जिनमें एक ही बार फूल आते हैं क्या कहा जाता है बताइए। ऐसे पौधे जिनमें एक ही बार फूल आते हैं उनको क्या कहा जाता है बच्चा? मोनोकार्पिक। क्या कहा जाता है बच्चा? मोनोकार्पिक। पौधे अपने ब्लैंक के माध्यम से पोषक तत्वों को अवशोषित करते हैं। Plant absorb nutrients through their.
पौधे अपने ब्लैंक के माध्यम से पोषक तत्वों को अवशोषित करते हैं। तो किसके माध्यम से करते हैं भाई? रूट्स के माध्यम से। किसके बच्चा? रूट्स के माध्यम से करते हैं। दालें किसका अच्छा स्रोत है? Pulses are good source of, pulses are good source of, बताइए। Pulses are good source of, दाल के अंदर सबसे ज्यादा इनमें से कौन सा न्यूट्रिएंट पाया जाता है? तो दाल के अंदर सबसे ज्यादा इनमें से क्या पाया जाता है बच्चा? आपका प्रोटीन पाया जाता है। पौधे में शर्करा किस रूप में संश्लेषित रहती है? कार्बोहाइड्रेट पौधों के अंदर किस फॉर्म में स्टोर होते हैं, या इनमें से कौन सा कार्बोहाइड्रेट प्लांट्स के अंदर सबसे ज्यादा पाया जाता है? कौन सा कार्बोहाइड्रेट प्लांट में सबसे ज्यादा पाया जाता है? बिल्कुल सही बताया बच्चा आप सबने, सेल्यूलोज। और यदि पूछा जाए अर्थ पर सबसे ज्यादा कौन सा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, तब भी आप लोग सेल्यूलोज ही आंसर लगाएंगे। Guard cells are present in, guard cell इनमें से कहां पर पाई जाती हैं? Guard cells are present in, तो गार्ड सेल्स कहाँ? लीव्स के अंदर जो स्टोमेटा पाए जाते हैं उन्हीं में आपकी गार्ड सेल्स प्रेजेंट होती हैं, जो प्लांट्स में आपका वाटर एब्जॉर्प्शन में या फिर एक तरह से ट्रांसपीरेशन में मदद करती हैं। Curcumin is obtained from, curcumin हमें कहाँ से प्राप्त होता है? करक्यूमिन इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम किससे बच्चा आपका? हल्दी से। करक्यूमिन इनमें से हमें किससे प्राप्त होता है बच्चा? हल्दी से प्राप्त होता है। पौधे के रोग का नाम बताइए जिसमें पत्तियां, क्षार और फल सभी प्रभावित होते हैं। छाल लिखेंगे इसको। उस बीमारी का नाम बताइए, ठीक है, जिसमें आपकी पत्तियां, छाल और फल सबके सब प्रभावित होते हैं। तो ये बीमारी है बच्चा आपकी सिट्रस कैंकर। क्या है बच्चा आपकी? Citrus canker. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका क्या रहेगा। सेब के लाल रंग का कारण है, redness in apple is due to, सेब के लाल रंग का कारण इनमें से क्या है? सेब के लाल रंग का कारण इनमें से क्या है बच्चा? एंथ्रोसाइनिन। ठीक है, सेब का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है आपका? एंथ्रोसाइनिन के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, cell wall of fungi is made up from.
बताइए। सेल वॉल ऑफ फंजाई इनमें से किसकी बनी होती है? तो फंजाई की सेल वॉल बच्चा आपकी किसकी बनी होती है? काइटिन की। किसकी बनी होती है बच्चा आपकी? काइटिन की बनी होती है। लाल मिर्च तीखी होती है क्योंकि उसमें उपस्थित होता है। लाल मिर्च इनमें से क्या प्रेजेंट होने के कारण तीखी होती है? लाल मिर्च इनमें से किसके कारण बच्चा आपकी तीखी होती है? तो लाल मिर्च में पाया जाता है कैप्सियासिन, जिसके कारण वो आपकी तीखी होती है। Iodine is obtained by which algae? Iodine is obtained by which algae? इनमें से किस शैवाल में आयोडीन पाया जाता है? इनमें से किस शैवाल के अंदर आयोडीन पाया जाता है? तो लैमिनेरिया। किसके अंदर बच्चा? लैमिनेरिया के अंदर आपका आयोडीन पाया जाता है। निम्न में से कौन स्वपोषी है यानी कि ऑटोट्रॉप्स है? इनमें से कौन आपका ऑटोट्रॉप्स है? ऑटोट्रॉप्स यानी अपना खाना खुद बनाते हो। तो क्या बच्चा आपकी एल्गी जो होती है, एल्गी ये अपना खाना खुद बनाते हैं। शैवाल की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? Cell wall of algae is made up from. शैवाल की कोशिका भित्ति इनमें से किससे बनी होती है बताइए। तो एल्गी की शैवाल बच्चा आपकी एल्गी की जो आपकी सेल वॉल होती है वो किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की। और जो आपका फंजाई था उसकी किसकी थी? काइटिन की थी। टीएमवी शब्द किससे संबंधित है? टीएमवी की फुल फॉर्म यदि आपको पता होगी तो आप इस क्वेश्चन का आंसर कर देंगे। सेल्यूलोज की स्पेलिंग देखो सुमित, क्या लिखी है आपने। टीएमवी की फुल फॉर्म होती है टबैको मोज़ेक वायरस। ये एक बीमारी है जो तंबाकू की खेती में ज्यादा लगती है। तो टीएमवी जैसे ही मैंने फुल फॉर्म इसकी बोली आपको समझ में आ गया होगा, ये एक वायरस है और वायरस वायरल डिजीज या फिर वायरस से होने वाली बीमारियों में प्लांट्स के अंदर काउंट होता है। कौन सा जीवाणु नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु है? कौन सा जीवाणु नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु है? चलिए बताइए।
बिल्कुल आपका बिल्कुल सही आंसर आया क्या बच्चा आपका? राइजोबियम, ठीक है। राइजोबियम बच्चा आपका वो बैक्टीरिया होता है जो आपका नाइट्रोजन को बनाने में प्लांट्स के अंदर मदद करता है। चलिए, वर्गीकी के पिता इनमें से कौन है? फादर ऑफ टैक्सोनॉमी आप किसको बोल सकते हो, या father of classification, two kingdom classification, father of two kingdom classification कौन है? कार्ल्स लीनियस, ठीक है। फादर ऑफ Botany या फादर ऑफ जूलॉजी कौन है? Aristotle. And father of, sorry, father of zoology and biology है एरिस्टोटल, और फादर ऑफ Botany है आपके क्या बच्चा? थियोफ्रेस्टस। सबसे छोटा जीव है, इनमें से सबसे छोटा जीव कौन सा है? यस बेटा ले सकते हो। इनमें से सबसे छोटा जीव आपका कौन सा है बच्चा? माइकोप्लाज्म है। कौन सा है बच्चा आपका? माइकोप्लाज्म है। पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं? पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं बताइए। पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में एब्जॉर्ब करते हैं? तो पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में एब्जॉर्ब करते हैं? नाइट्रेट। किसमें बच्चा? नाइट्रेट के रूप में एब्जॉर्ब करते हैं। कौन सा पादप हार्मोन गैसीय अवस्था में पाया जाता है? कौन सा पादप हार्मोन गैसीय अवस्था में पाया जाता है बताइए। कौन सा पादप हार्मोन इनमें से गैसीय अवस्था में हमेशा पाया जाता है? एथिलीन। और एथिलीन प्लांट्स के अंदर क्या करता है बच्चा? ये बेसिकली आपका फलों को पकाने का कार्य करता है। चाय का वनस्पति नाम है, चाय का वनस्पति नाम है, चाय का वनस्पति नाम क्या है? तो चाय का वनस्पति नाम होता है आपका क्या बच्चा? कैमेलिन साइनेसिस, ठीक है, कैमेलिन साइनेसिस आप इसका नाम होता है क्या? बोटानिक नेम। बिना निषेचन के फलों में फलों के विकास की तकनीक को कहा जाता है। बिना निषेचन के फलों के विकास की तकनीक को क्या कहा जाता है बताइए। तो बिना निषेचन के फलों के विकास की तकनीक को हम लोग बोलते हैं क्या बच्चा? पार्थिनोकार्पी। क्या बोलते हैं? पार्थिनोकार्पी। समय से पहले पत्ते का गिरना निम्नलिखित की न्यूनतम के कारण होता है। पौधों के अंदर इनमें से किस चीज के न्यूट्रिशन की कमी हो सकती है जिससे कि पौधे की जो पत्तियां हैं वो समय से पहले ही गिरना शुरू हो जाती हैं? लकी बेटा बाद में बताएंगे। बेटा ग्रुप डी है या रेलवे है, सबकी वैकेंसी आपकी आएंगी, लेकिन वो कब आएंगी इस चीज़ का किसी सेशन के माध्यम से मैं आपको बता, मतलब कोशिश करती हूँ आपको बताने की। क्या बच्चा आपका फास्फोरस की यदि कमी होगी तो पत्तियां पहले ही गिरना शुरू हो जाएंगी। गेहूं का काला कीटू रोग किसके कारण होता है? गेहूं का काला कीटू रोग इनमें से किसके कारण होता है बताइए।
किसके कारण होता है बच्चा? ये आपकी एक बैक्टीरिया से होने वाली, सॉरी फंगस से होने वाली बीमारी है। गेहूं का जो पूरा का पूरा आपका पार्ट होता है वो ब्लैक कलर का होके सड़ना शुरू हो जाता है, तो एक फंगल डिजीज है। धान में खैरा रोग किसके कारण होता है? धान में खैरा रोग किसके कारण होता है? धान में खैरा रोग इनमें से किसके कारण होता है? तो धान में खैरा रोग इनमें से किसके कारण होता है आपका? इन द सोइल जिंक, ठीक है, मृदा में जिंक के कारण, मृदा में जिंक के कारण। तो भाई क्वेश्चन आपके खत्म हो चुके हैं। पीडीएफ के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आरती चौधरी के नाम से लिंक है, एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे वहां से, science by arti mam के नाम से कम्युनिटी मिलेगी, वहां पर आप बच्चा फॉलो करेंगे। और जो बच्चे पेड क्लास के बारे में पूछ रहे थे, जब आप लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पर रेलवे वाले बच्चों को कुछ भी नहीं सोचना है, आरपीएफ का अलग से लूँ, ग्रुप डी का अलग से लूँ, कोई फायदा नहीं होगा। एट दी एंड आपको सबको एक ही चीज़ में मर्ज किया जाएगा, रेलवे का महापैक। रेलवे का महापैक बेटा बेस्ट है। ग्रुप डी, एएलपी, टेक्नीशियन, इन सब के बैचेस जितने भी आएंगे, टेस्ट सीरीज, ई बुक, सब कुछ आपको इसमें ऑटोमेटिक फ्री में मिल जाएगा। डिस्काउंट के लिए ये आपसे कूपन कोड मांगता है, जिसे आप लोग लगाओगे वाई चार सौ छियालीस, अप्लाई करोगे तो मात्र एक हज़ार रुपये में अगले पूरे एक साल के लिए। अब एक साल तक वैकेंसी नहीं टलेगी, तुम्हें भी पता है 2024 में इलेक्शन है और जब भी इलेक्शन होता है रेलवे की वैकेंसी आती है। जीडीसी की वैकेंसी कराई जा रही है, जब भी जीडीसी की वैकेंसी कराई जाती है उसके बाद भी रेलवे की वैकेंसी आती है। तो ये आप भूल जाइए कि रेलवे की वैकेंसी नहीं आएगी, वैकेंसी आना कंफर्म है, लेट जरूर हो रही है लेकिन हाँ वैकेंसी आएगी ज़रूर। तो बच्चा आप लोग इन क्लासेस से जुड़ जाइए। एक और बात आप लोग याद रखेंगे, रेलवे आपको ज़्यादा समय नहीं देगा एग्जाम कंडक्ट कराने में। कोई भी एग्जाम हो, चाहे जेई हो, एएलपी हो, टेक्नीशियन हो, दो से तीन महीने में आपका पेपर करा लिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए बच्चा, अब आपसे कल मुलाकात होगी इसी समय क्लास में। Okay, bye bye, take care, जय हिंद।